तो हम अब जो बात करने वाले हैं वो है ट्वेल्थ में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो एक सबसे इंपॉर्टेंट और एक सबसे बढ़िया कंसेप्चुअल जो चैप्टर स्टार्ट होता है उसके बारे में है, जिसको हमने नाम दिया है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। कोऑर्डिनेशन मतलब कॉम्प्लेक्स बनाने के तरीके इसमें आपको बताए जाएँगे। कॉम्प्लेक्स किस तरह से बना होता है, आपके पहले भी इस तरह के कुछ कंपाउंड हैं जो कि सिलेबस में आ चुके हैं। इस तरह के स्क्वायर ब्रैकेट में डिब्बे में जो रखे हुए कंपाउंड होते हैं उन्हीं को हम नाम देते हैं कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। तो उन कॉम्प्लेक्स या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के बारे में हम डील करेंगे और हम समझेंगे कि उनकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, कैसे ये बाकियों से अलग हैं, इनके बनाने का तरीका क्या है और इनके जो प्रॉपर्टीज हैं, इनमें से जो पूछे जाने वाले क्वेश्चंस हैं उनके बारे में। कंसेप्चुअल में इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जिस तरह से आपने केमिकल बॉन्डिंग पढ़ा है जिसमें हर जगह एक कंसेप्ट लग रहा होता है, कहीं पर वेरिएशन आ रहे होते हैं, स्ट्रक्चर बनता है, ज्योमेट्री बताते हो, हाइब्रिडाइजेशन आता है, ये सारे पॉइंट आप इसके अंदर भी देखोगे, उसी तरह के कंसेप्ट यहां पर लगेंगे। इनके नाम बनाने का तरीका आएगा जिसको नाम देते हो आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर। अलग अलग कंसेप्ट हैं जो कि थ्योरीज को एक्सप्लेन करेंगे। Werner's theory, VBT, valence bond theory, CFT, crystal field theory, अलग अलग थ्योरीज के नाम आएंगे। इसके अलावा आइसोमेरिज्म आएगी, कंपाउंड जिनका फॉर्मूला सेम हो, जमाने का तरीका अलग हो, आइसोमर्स कहलाते हैं। तो आईयूपीएसी नाम आए, आइसोमर्स आए, ऑर्गेनोमेटलिक आए, इस तरह के काफी सारे कंसेप्चुअल पार्ट इसमें आते हैं। कॉम्प्लेक्स जो है बेसिकली डिब्बे के अंदर बंद रख करके रखे जाने वाले कंपाउंड्स हैं। और कॉम्प्लेक्स के बारे में आप जो एक और बात जानते हो, जैसे मैग्नीशियम बनाता है कॉम्प्लेक्स क्लोरोफिल जो कि प्लांट्स में पाया जाता है, आयरन बनाता है कॉम्प्लेक्स हीमोग्लोबिन जो कि ब्लड में पाया जाता है। तो ये सारे वही एग्जाम्पल थे, उनमें रिंग्स बनी होती हैं जिनको आप नाम देते हैं पोरपायरिन। नाइट्रोजन डोनर होते हैं और उनसे रिंग का फॉर्मेशन होता है जिसकी वजह से वो कंपाउंड स्टेबल हो जाते हैं। तो उस तरह के कंपाउंड को बनाने का तरीका है जो हम इसमें बात करने वाले हैं। शुरू करते हैं। कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बाकियों से कैसे अलग होते हैं उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं। इसी हिसाब से हमने सॉल्ट को डिफाइन किया है अलग अलग टाइप के। सबसे पहला जो सॉल्ट मैंने लिखा है उसको मैंने नाम दिया है सिंपल सॉल्ट, यानी कि नॉर्मल सॉल्ट। नॉर्मल सॉल्ट वो सॉल्ट होते हैं जो कि एक केटायन देते हैं और एक एनायन देते हैं। ऐसे कंपाउंड आपने कई सारे देखे हैं। जैसे कि बात की जाए अगर NaCl की, तो जब टूटेगा तो एक बनेगा Na plus और एक बनेगा Cl minus. Solid state में स्टेबल है। एक को सॉल्यूशन में जाएंगे तो डिसोसिएट होंगे, कंप्लीट आयोनाइजेशन होगा, जितने आयनों से मिलकर बना है सब फ्री कर देगा, 100% डिसोसिएशन होगा। और इस तरह से बनने वाले कंपाउंड जो है उनको नाम देते हैं सिंपल सॉल्ट। एक टाइप का केटायन बनेगा और सिर्फ एक ही टाइप का एनायन बनकर आएगा। चेक करो, कंपाउंड लिखा KCN, नाम हुआ पोटेशियम साइनाइड। कैसे टूटेगा? K plus और C N minus, potassium cyanide टूट गया। रूबिडियम का क्लोराइड है RbCl, टूटा, बना Rb plus और साथ में Cl minus. Solid state में स्टेबल था, एक्वस सॉल्यूशन में डिसोसिएट हुआ, एक केटायन बना और एक एनायन बना, और इस तरह से बनने वाले कंपाउंड को क्या नाम देते हैं? Simple salt. इनका कंप्लीट आयोनाइजेशन होता है एक्वस सॉल्यूशन के अंदर, और ये जितने भी आयन उसके अंदर हैं एक्वस सॉल्यूशन में सभी का टेस्ट देते हैं। 100% डिसोसिएशन होता है, और इस तरह के बने हुए कंपाउंड्स को आप क्या नाम देते हैं? नॉर्मल सॉल्ट। ये पहला टाइप सिंपल सॉल्ट की कैटेगरी में आया। नेक्स्ट वन, आगे बढ़ते हैं। अगला जो नाम आया है उसको नाम दिया है एडिशन सॉल्ट। एक से ज्यादा सिंपल सॉल्ट को अगर आप किसी स्टोइकियोमेट्रिक रेशो में कंबाइन करेंगे तो उनके कॉम्बिनेशन से बनकर आने वाले कंपाउंड्स होते हैं, उनको नाम देते हैं एडिशन सॉल्ट। एक से ज्यादा नॉर्मल सॉल्ट एडिशन से, सिंपल सॉल्ट एडिशन से इस तरह के कंपाउंड का फॉर्मेशन करेंगे, एडिशन सॉल्ट कहलाएगा। इसमें पहली कैटेगरी आई है, जो पहली कैटेगरी इसके अंदर आई है उसको मैंने नाम दिया है डबल सॉल्ट। अब डबल सॉल्ट क्या होता है जरा चेक करना। इसका एग्जाम्पल मैं नीचे की तरफ ले रहा हूं। पोटेशियम क्लोराइड था KCl, magnesium chloride था MgCl2, crystallisation हुआ, जोड़ा गया, जोड़ने पर जो कंपाउंड बनकर आया this one is KCl MgCl2 dot six S two O, और इस तरह से बनने वाले कंपाउंड को हमने एक नाम दिया है this one is carnallite. ये एक डबल सॉल्ट है। कितने सॉल्ट मिले हैं? दो, potassium chloride KCl, magnesium chloride MgCl2। एक से ज्यादा सिंपल सॉल्ट को आपने किसी स्टोइकियोमेट्रिक रेशो में कंबाइन किया तो इस तरह से बनने वाले कंपाउंड को मैंने क्या नाम दिया है? Double salt. अब इस डबल सॉल्ट को अगर आप तोड़ोगे तो क्या होगा? ये अपने सारे आयनों का परीक्षण देगा, जितने भी आयन है सबका टेस्ट मिलेगा, 100% आयोनाइजेशन इसका भी होगा, बस एक से ज्यादा या तो केटायन मिलेगा या एनायन मिलेगा। चेक करो, KCl टूटा K plus Cl minus, MgCl2 टूटा Mg plus two Cl minus. कितने केटायन मिले? दो। कौन कौन से दो केटायन है चेक करो, एक तो मिला है K plus और एक मिला है Mg plus two, दो केटायन मिले हैं और एक एनायन मिला है। एक से ज्यादा केटायन या एनायन अगर फ्री कर दे तो उसी को हम क्या नाम देते हैं? डबल सॉल्ट। क्या कहा? ये सॉल्ट जब पा, आ, पानी के अंदर, वाटर के अंदर डिसॉल्व होंगे तो अपने सारे आयनों का टेस्ट देंगे, जितने भी कंस्टिट्यूएंट आयन है सब फ्री हो गए। K plus C L minus M G plus two C L minus सब हो गए। पानी था, पानी के अंदर तो आपने डाला ही है, उसको क्या फ्री करना।
तो ये सारे आयनों दिए। <clears throat> कंप्लीट आयोनाइजेशन इज़ पॉसिबल, मतलब 100% डिसोसिएशन होगा। और इस तरह के कंपाउंड को आप क्या नाम देते हैं? Double salt. कार्नेलाइट इसका एग्जाम्पल हुआ। टेस्ट देना है तो उसके लिए आप क्या करो, सिल्वर नाइट्रेट AgNO3 मिला दो। हैलाइड आयनों का परीक्षण होता है। हैलाइड आयनों का टेस्ट है कि आप AgNO3 मिला, उससे कलर मिलेगा और उनसे आपको उन आयनों की पहचान होगी। क्लोराइड आयन की पहचान हुई है। AgCl मिला है सिल्वर क्लोराइड, कौन से कलर का पीपीटी दिया है? व्हाइट पीपीटी। इस तरह से उसका फॉर्मेशन कर रहा है। तो ये बताने का तरीका था कि ये 100% डिसोसिएट होंगे और जितने आयन हैं उन सारे आयनों का टेस्ट देंगे। जो अपने सारे आयनों का टेस्ट देते हैं उसी को हम क्या नाम देते हैं? डबल सॉल्ट। बस एक से ज्यादा सॉल्ट इसके अंदर मिला हुआ होगा। ये एडिशन सॉल्ट का एक कैटेगरी बनाया है। फिर से देखो एग्जांपल, <clears throat> FeSO4 नाम हुआ ferrous sulphate, NH4 whole twice SO4 नाम हुआ अमोनियम सल्फेट। दोनों को मिलाया, क्रिस्टलाइजेशन हुआ, मिलकर दोनों ने एक कंपाउंड बनाया है FeSO4 NH4 whole twice SO4 dot six S two O, और इस कंपाउंड को हम नाम देते हैं मोहर सॉल्ट। इससे पहले वाले को आपने क्या नाम दिया था? कार्नेलाइट। <clears throat> ये रहा कार्नेलाइट। इस वाले को हमने क्या नाम दिया है? मोहर सॉल्ट। अगर आप फ्री करने जाओगे तो आपको फिर से सारे आयन मिलेंगे। कौन कौन से सारे आयन होंगे जरा चेक करो। ये टूटेगा, आयरन टूटा तो बनेगा Fe plus two, ये हो गया ferrous. SO four minus two, ये सल्फेट फ्री हो गया। अगला वाला चेक करो, एन एच फोर प्लस, ये भी फ्री हो गए, एन एच फोर प्लस दे दिया। उधर S O four minus two, ये भी फ्री हो गया। सारे आयनों का टेस्ट दिया। एक से ज्यादा केटायन मिले हैं, कौन कौन से हैं? फेरस मिला है, अमोनियम मिला है और एनायन सल्फेट मिला है। सारे आयनों का टेस्ट दे रहा है, इसीलिए नाम दिया है डबल सॉल्ट। और एक से ज्यादा कंपाउंड को मिलाया था इसीलिए ऐसा नाम बना। सल्फेट का टेस्ट है ये। क्या है सल्फेट का टेस्ट? कि बेरियम क्लोराइड मिला हो, और जैसे ही बेरियम क्लोराइड मिलते हो सल्फेट उसके साथ कंबाइन करता है और बी एस ओ फोर का कौन सा पीपीटी बना देता है? व्हाइट पीपीटी। ये पहचान हो गई कि हाँ सल्फेट बाहर आया है, और बाहर आया है मतलब उसने अपना टेस्ट दिया है। और जहाँ पर सारे आयन अपने फ्री कर रहा हो वो कहलाता है डबल सॉल्ट। नॉर्मल में भी ऐसा ही था, बस अंतर ये था कि जो नॉर्मल सॉल्ट था उसमें एक केटायन और एक एनायन मिलता था। यहाँ एक से ज्यादा या तो केटायन मिलेगा या फिर एनायन मिलकर आएगा। फिर से चेक करते हैं। <clears throat> अगला जो कंपाउंड है वो है एलम के लिए, potassium sulphate K two S O four, aluminium sulphate A L two S O four whole thrice. Crystallization हुआ, पानी जोड़ा, कंपाउंड बनकर आया K two S O four A L two S O four whole thrice dot twenty four S two O. क्या नाम दिया जाता है? पोटाश एलम, यानी कि फिटकरी।
नाम सुना है, फिटकरी जो होती है जिसको हम काम में लेते हैं आफ्टर शेव की फॉर्म में, अगर कट लग जाए तो उसके ऊपर आप इसको घुमाते हैं, या पानी की इंप्योरिटीज को साफ करने, उसको प्योरीफाई करने के लिए इसको काम में लिया जाता है। कोआगुलेशन कर देगा ये, इसलिए इसको काम में लिया जाता है। ये फिटकरी थी। क्या क्या हुआ, <clears throat> दो तरह के सॉल्ट मिलाए थे, पोटेशियम सल्फेट और एल्यूमिनियम सल्फेट, उनको मिलाकर बनाया है। अगर आप फ्री करने जाएँगे तो फिर से वही बात होगी, सारे आयनों का टेस्ट मिलेगा, तोड़ते जाओ। पोटेशियम सल्फेट क्या क्या मिलेगा, टू के प्लस, साथ में मिलेगा S O four minus two, उधर मिलेगा टू एल्यूमिनियम प्लस थ्री और साथ में मिलेगा this one is S O four minus two, जो अपने सारे आयनों का टेस्ट देते हैं, जो हंड्रेड परसेंट डिसोसिएट होते हैं, उस तरह के कंपाउंड को ही हम नाम देते हैं डबल सॉल्ट। इसने पोटेशियम भी दिया है, एल्यूमिनियम भी दिया है, एक से ज्यादा केटायन यहाँ पर मिल गए हैं। यहाँ पर देखोगे आयरन भी मिला है और अमोनियम आयन भी मिला है। इससे पहले वाले में देखोगे वहाँ पर आपको पता चलेगा के प्लस मिला है और एम जी प्लस टू मिला है। जो एक से ज्यादा केटायन या एनायन देते हैं वो क्या कहलाते हैं, डबल सॉल्ट। हंड्रेड परसेंट आयोनाइजेशन होता है, सारे आयनों का टेस्ट मिल जाता है। ये डबल सॉल्ट की कैटेगरी हुई। <clears throat> चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जो एलम्स थे उनकी कैटेगरी को डिफाइन करते हैं। एलम्स किस तरह से बने थे, ये लीजिए एग्जाम्पल। ये जनरल फॉर्मूला जो हमने बनाया है वो किसके लिए बनाया है, एलम। आपने अभी अभी देखा था जिसको हमने क्या नाम दिया था, पोटाश एलम। फिटकरी की बात हुई, चेक करो। जनरल फॉर्मूला लिखा M dash two S O four, M double dash two S O four whole thrice, twenty four S two. क्या कहेंगे, एम डैश पहला वाला एक ऐसा होगा आयन जिस पर मोनोवेलेंट मतलब यूनिपॉजिटिव चार्ज रखता हो, मतलब एक प्लस। एम डबल डैश की जगह आप ऐसा कुछ लगाओगे जो ट्राईवेलेंट हो, मतलब इसके ऊपर कौन सा चार्ज प्रेजेंट हो, प्लस थ्री। एक प्लस वन वाला लेना है और एक प्लस थ्री वाला लेना है। कौन कौन आ सकते हैं, जैसे एम डैश की जगह अगर मुझे लेना है तो उसके लिए तो मैं क्या क्या ले सकता हूं। लिथियम जो है वो एलम का फॉर्मेशन नहीं करता, आप एल आई प्लस हटाओ, बाकी के ले लो। क्या क्या लोगे, N A plus, K plus, R B plus, caesium plus, N H four plus, इस तरह के कंपाउंड या इस तरह के आयन आप उसकी जगह रख सकते हो। क्या नहीं रख सकते तो मैं यहीं पर एलिमिनेट कर देता हूं। आपको यहां पर एल आई प्लस रखना नहीं होता। क्यों नहीं रखते, क्योंकि लिथियम छोटा है। अगर लिथियम छोटा है और सल्फेट बड़ा है तो छोटा बड़े के साथ स्टेबल नहीं हो पाएगा। थर्मल स्टेबिलिटी में आप पढ़ा है।
क्या लॉजिक बताया था? छोटा छोटे के साथ स्टेबल होता है, बड़ा बड़े के साथ स्टेबल होता है। पर अगर छोटा बड़ा मिक्स कर दोगे तो कंपाउंड अनस्टेबल होंगे। तो बाकी सबके सल्फेट स्टेबल है, पर लिथियम इसकी जगह नहीं आ सकता। अगला चेक करो, आगे वाले के लिए लेता हूँ मैं। <clears throat> देखो क्या कहूँगा, यहाँ पर अपन ने एम डैश की बात की थी, दूसरी बात जो मैं कर रहा हूँ ये है एम डबल डैश, मतलब ट्राईवैलेंट वाले। ट्राईवैलेंट मतलब कौन सा चार्ज आना चाहिए? प्लस थ्री। चेक करो प्लस थ्री। जैसे कौन आ सकता है? एल्यूमिनियम आ सकता है प्लस थ्री, आयरन आ सकता है प्लस थ्री, क्रोमियम आ सकता है प्लस थ्री, ये सब प्लस थ्री वाले आ गए। कौन नहीं आना चाहिए प्लस थ्री में? तो कहेंगे छोटा वाला। जैसे आपसे कहा जाए बोरोन प्लस थ्री ले सकते हो तो मना कर देना। क्या कह के मना करोगे? बोले साइज छोटा है, छोटा इस बड़े सल्फेट के साथ स्टेबल नहीं हो पाएगा। तो ये जो जनरल फॉर्मूला बनाया इसमें एम डैश की जगह मोनोवैलेंट मतलब पॉजिटिव चार्ज आएगा प्लस वन, इस तरह के आयन हो सकते हैं जो यहाँ पर रखे हैं। ट्राईवैलेंट मतलब प्लस थ्री वाले लेने हैं तो प्लस थ्री वाले एग्जाम्पल जिन पे चार्ज आ रहा हो प्लस थ्री, ये लिख दिए गए, ये सब उसको जस्टिफाई कर रहे होंगे। चेक करो, सारे एलम्स जो होते हैं वो डबल सॉल्ट होते हैं। अब ये एक तरह की आइसोमॉर्फिज्म भी हो गई। आपने आयनिक कंपाउंड के लिए पढ़ा था, आयनिक कंपाउंड वो होते हैं जिनका जनरल फॉर्मूला, मतलब आइसोमॉर्फिज्म के लिए बना रहा हूं, ऐसे कंपाउंड जिनका जनरल फॉर्मूला और वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन सेम हो, क्या कहलाते हैं एक दूसरे के आइसोमॉर्फ्स। यहां पर अगर आप देखोगे तो जनरल फॉर्मूला तो सबका यही रहेगा। अब आप चाहे सोडियम लगाओ, चाहे पोटेशियम लगाओ, चाहे रूबिडियम लगाओ, फॉर्मूले में कोई चेंज ही नहीं आया। वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का नंबर सभी में चौबीस होगा। तो जिनका जनरल फॉर्मूला और वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन सेम होता है वो क्या कहलाते हैं एक दूसरे के आइसोमॉर्फ्स। तो ये आइसोमॉर्फ्स पेयर होंगे। नेक्स्ट वन, सारे के सारे डबल सॉल्ट हैं क्योंकि सबके अंदर एक से ज्यादा सॉल्ट मिला है। जैसे यहां पर मिला है M two S O four और दूसरा मिला है एम डैश, मतलब एम डैश वाला और एम डबल डैश वाला, two S O four whole thrice. Next one क्या लिखा, जो एलम्स होते हैं उनका एक्वस सॉल्यूशन एसिडिक नेचर का होता है। इस एसिडिक नेचर को जरा जस्टिफाई करते हैं, चेक करना। पोटाश एलम का फॉर्मूला लिखा, क्या फॉर्मूला था? K two S O four dot A L two S O four whole thrice dot twenty four S two O. Alum के फॉर्मूले में आपने पोटेशियम लगा दिया, इसलिए कंपाउंड को आपने क्या नाम दे दिया? पोटाश एलम। फिटकरी की बात हुई है। अब ब्रेक करते हैं, पोटाश एलम को तोड़ो। के टू एस ओ फोर किस किस के मिलकर बना है? पोटेशियम तो आया है के ओ एच से और सल्फेट आया है एच टू एस ओ फोर से। आपने आयनिक इक्विलिब्रियम में पढ़ा होगा इसे। केटायन आया था बेस से और एनायन आया था एसिड से। के टू एस ओ फोर तो पोटेशियम तो आया के ओ एच वाला और sulphate this one is H two S O four, इन दोनों को मिलाया। ये स्ट्रॉन्ग बेस है और ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, मतलब पहला वाला कंपाउंड जो मिलकर बना है वो किस किस से मिलकर बना है? स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस से। दूसरा चेक करो, एल्यूमिनियम के सल्फेट की बात करता हूं, A L two S O four whole thrice.
एल्यूमिनियम आया होगा कहाँ से? ये आया है A L O H whole thrice, aluminium आया है हाइड्रोक्साइड से अपने। सल्फेट कहाँ से आया? सल्फेट आया है this one is from H two S O four, ये इसमें से निकल कर आया है। जरा चेक करना क्या कहोगे। A L O H whole thrice जो था वो तो कैसा था? वीक बेस, और H two S O four कैसा था? स्ट्रॉन्ग एसिड। ये बना है वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से मिलकर। तो क्या कहोगे? दोनों ही जगह अगर आप चेक करोगे तो जो एसिड लिखा है वो स्ट्रॉन्ग वाला है, और अगर एसिड स्ट्रॉन्ग वाला है तो कहेंगे एलम का एक्वस सॉल्यूशन किस तरह का नेचर दिखा रहा होता है? एसिडिक टाइप का, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पर भी एच टू एस ओ फोर है, यहाँ पर भी एच टू एस ओ फोर है। तो एलम्स का जो एक्वस सॉल्यूशन होता है वो एसिडिक नेचर दिखा रहा होता है। नेक्स्ट वन, अगला लिखा है कि लिथियम डबल सॉल्ट नहीं बना सकता क्योंकि उसका साइज छोटा है और उसमें वैकेंट ऑर्बिटल अवेलेबल नहीं होता। अब वैकेंट ऑर्बिटल नहीं होने से क्या होगा, ये जब जुड़ेंगे ना तो ये यहाँ पर पानी एज ए कॉम्प्लेक्स की तरह जुड़कर आएगा इसके अंदर। कैसे होता है देखो कॉम्प्लेक्स की तरह जुड़ना। अगर आप इसको ब्रेक करने जाएं <clears throat> जैसे K two S O four, A L two S O four whole thrice dot twenty four S two O, तो मैं क्या कहूँगा जरा चेक करो। पानी को डिसोसिएट करना है, मतलब पानी कितना डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है उस चीज को मुझे चेक करके बताना है। कितने केटायन थे? दो। इधर भी कितने केटायन है? दो। कितने केटायन हो गए? चार। चार केटायन के लिए पानी कितना लिखा है? चौबीस। अगर चार के हिस्से में आया है चौबीस तो एक के हिस्से में कितना आएगा? छह। ये गणित कैसी होती है जरा चेक करो। मैं आपको पीछे लेकर चलता हूं, वापस से जो हमने डबल सॉल्ट लिखे थे उन्हीं की तरफ एक बार नोटिस करते हैं। <clears throat> इसको चेक करो। सबसे पहला डबल सॉल्ट जो आपने लिखा था उसको नाम दिया था कार्नेलाइट। <clears throat> कैसे टूटा? यहां से जो केटायन बनकर आया, एक तो बना के प्लस, एनायन बना सी एल माइनस। चलिए एक के प्लस हो गया। दूसरा केटायन जो बना था वो था एम जी प्लस टू और साथ में एनायन बना है क्लोरीन। चलिए केटायन के लिए कितने पानी आए हैं जरा चेक करें। दो केटायन के लिए कितना पानी है? छह। K plus M G plus two, कितने केटायन हो गए? दो। दो के लिए कितना पानी है? छह। एक के हिस्से में कितना आएगा? तीन। मतलब हर एक केटायन को सराउंड करने वाले वाटर मॉलिक्यूल का नंबर कितना हो जाएगा? तीन। ये टर्म डिफाइन करनी होती है आपको। Each cation is surrounded by कितने वाटर मॉलिक्यूल? दो केटायन के लिए छह पानी, तो एक के हिस्से में कितना आएगा? तीन पानी। फिर से चेक करो आगे। अगला जो आपने एग्जाम्पल लिया था, यहां पर आपने लिखा है एफई फेरस, ये हो गया एफई प्लस टू। दो अमोनियम आयन थे, ये आपने लिख दिए to N H four plus. अब एक केटायन तो ये है और दो केटायन ये है, कितने केटायन हो गए? तीन। एक यहां और दो यहां, कितने हो गए? तीन। तीन के लिए पानी है छह, अगर तीन के हिस्से में छह आएगा तो एक के हिस्से में कितने आएंगे? दो। मतलब each cation is surrounded by कितने वाटर मॉलिक्यूल होंगे? दो। हर एक केटायन को दो पानी ने घेरा होगा। फिर से आगे बढ़ो, ये रहा पोटाश एलम का फॉर्मूला। कितने पोटेशियम निकल कर आए? दो। एल्यूमिनियम कितने निकल कर आए? दो।
दो पोटेशियम, दो एल्यूमिनियम, कितने कैटायन हो गए? चार। चार के लिए पानी कितना है? चौबीस। अगर चार के लिए ट्वेंटी फोर होगा तो एक हिस्से में कितने आएगा? छह। मतलब each cation is surrounded by कितने वाटर मॉलिक्यूल? सिक्स। कितने कैटायन थे? चार। दो पोटेशियम थे, दो एल्यूमिनियम थे। चार के लिए पानी था चौबीस, तो एक के हिस्से में कितना आएगा? छह। तो each cation is surrounded by छह water molecules. Each cation is surrounded by two water molecules. और उससे पहले वाले में देखोगे तो each cation is surrounded by three water molecules. तो ये उनका नंबर होता है कि कितने केटायन उसको घेर रहे होंगे। अच्छा, घेरने का तरीका क्या? छह तो निकल कर आ गया। अब देखो आगे, जो एक पोटेशियम था ये रहा के प्लस, उसको हमने कहा छह पानी ने घेर रखा है। जब छह पानी घेरेंगे तो ये इस तरह से एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर रहा होगा। ये बना दिया अपन ने। चार्ज लगाना, पोटेशियम पे कौन सा चार्ज है? प्लस। पानी पे कोई चार्ज नहीं होता, पूरे डिब्बे के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया? प्लस वन। ये लेना। एल्यूमिनियम के लिए भी कितना पानी बना था? छह। चलिए ये रहा एल्यूमिनियम मैंने लिखा, और एल्यूमिनियम को सराउंड करने के लिए जो वाटर मॉलिक्यूल है, ये पहले वाली चीजें हटा रहा हूं ताकि आप इस चीज को समझ पाए। समझते हैं वापस से। एक एल्यूमिनियम की बात करें तो एक एल्यूमिनियम को सराउंड करने के लिए हमने कितने वाटर मॉलिक्यूल काम में लिए हैं? छह। तो ये रहा एक एल्यूमिनियम और उसके लिए पानी के नंबर जो अपन ने काम में लिए हैं वो हो गए छह। कौन सा चार्ज था एल्यूमिनियम पे? प्लस थ्री। इस पर प्लस थ्री था, पानी पे जीरो है, तो पूरे डिब्बे के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया? Plus three. Anion sulphate है, बड़ा है, डायरेक्ट लिख दो। एनायन कौन सा था? This one is S O four minus two, ये एनायन हो गया। अब चेक करो, पोटेशियम जो था, पोटेशियम को छह पानी ने घेरा, आपने लिख दिया। एल्यूमिनियम को छह पानी ने घेरा, आपने लिख दिया, और आपने सल्फेट को इंडिकेट कर दिया। बैलेंस करते हैं, कितने पोटेशियम अवेलेबल है? दो, यहां पर आपने दो लगा दिया। एल्यूमिनियम कितने अवेलेबल है? दो, आपने फिर से दो लगा दिया। मैं इनका रेशियो डिफाइन करने वाला हूं। एक सल्फेट ये रहा और तीन सल्फेट ये रहे। कितने सल्फेट थे? चार। ये सल्फेट हो गए चार। क्वेश्चन पूछता है, जब एक्वस सॉल्यूशन में एलम जाता है तो ये कंपाउंड जो है वो किस रेशो में पाए जाते हैं? टू टू फोर, मतलब सिंपल रेशो क्या बनकर आएगा? One ratio one ratio two, इस तरह से पाए जाते हैं। और ये छह पानी जब सराउंड कर लेता है तो उनका स्ट्रक्चर ऐसा बनता है। अब आप समझ गए होंगे, लिथियम इस तरह से छह पानी को नहीं जोड़ सकता, क्योंकि लिथियम में दिक्कत ये हो गई, सेकेंड पीरियड का है। सेकेंड पीरियड का मतलब छोटा है, उसके पास वैकेंट डी तो है ही नहीं। अगर आप बॉन्ड बनाने भी जाओगे तो लिथियम सेकेंड पीरियड का है तो उसके पास एक टू एस है और एक टू पी है। एस में एक डिब्बा है, पी में तीन डिब्बे हैं, टोटल डिब्बे हो गए चार। चार बॉन्ड तक तो उसकी लिमिट भी है कि वो चार बना ले, पर क्या छह बना पाएगा? वो तो संभव ही नहीं होगा। क्यों नहीं होगा संभव? क्योंकि उसके पास वैकेंट ऑर्बिटल अवेलेबल नहीं होता। इसीलिए आप देख रहे हैं, आपने यहाँ एक स्टेटमेंट देखा कि लिथियम जो है वो डबल सॉल्ट नहीं बनाता क्योंकि उसका साइज छोटा है और उसके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल नहीं होता। <clears throat> तो ये उसको बनाने का तरीका था। तो ये एलम्स की प्रॉपर्टीज हैं। आप यहां पर अगर देखेंगे तो एम डैश जो है उसकी जगह आपको ऐसा आयन लगाना होता है जिसपे कौन सा चार्ज हो, प्लस वन।
एम डबल डैश की जगह आपको ऐसा आयन रखना होता है जिसके ऊपर कौन सा चार्ज प्रेजेंट हो, प्लस थ्री। तो ये तो लगाना है मोनोवेलेंट और ये वाला लगाना है ट्राईवेलेंट। ये सब रखे जा सकते हैं उसकी जगह और ये रखे जा सकते हैं उसकी जगह। इसके अलावा ये डबल सॉल्ट होते हैं, ये एसिडिक हैं क्योंकि दोनों ही जगह पाया जाने वाला एसिड कैसा था, स्ट्रॉन्ग था और लिथियम नहीं बना पाया। तो ये एक कैटेगरी डिफाइन की थी जिसको मैंने डबल सॉल्ट का नाम दिया। नॉर्मल सॉल्ट एक केटायन एक एनायन देता है। एक से ज़्यादा नॉर्मल सॉल्ट को मिलाओगे तो कंपाउंड कहलाएगा डबल सॉल्ट, और जब डबल सॉल्ट बनकर आएगा तो उसके अंदर आप कहोगे कि वहाँ पर जहाँ आपने डबल सॉल्ट लिखा है उसके लिए कहोगे कि एक से ज़्यादा या तो केटायन मिलेगा या एनायन मिलेगा। 100% डिसोसिएशन इनका भी हो सकता है, ये भी पूरी तरह से टूट जाएँगे, उसको हमने नाम दिया था। तीसरा वाला <clears throat> अगला जो टाइप आया है उनको हम नाम बनाने वाले हैं कॉम्प्लेक्स के लिए, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। इससे पहले जो हमने बनाए थे वो डबल सॉल्ट की कैटेगरी को डिफाइन कर रहे थे, और अब यहाँ पर मैं जो नाम लेना वाला हूँ ये है कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। चलो भाई अब इसकी डेफिनेशन बनाते हैं। <clears throat> ये कंपाउंड वो होते हैं जो कि कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं हो पाते उनके कंस्टिट्यूएंट आयंस में, वो अपने सारे आयनों का टेस्ट नहीं दे पाते, 100% डिसोसिएशन नहीं हो पाता, वो कहलाते हैं कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। चेक करो, दो सॉल्ट फिर से मिला रहा हूँ, एडिशन से तो बनाना ही है। एक तो मिलाया potassium cyanide, this one is KCN, एक था ferrous cyanide, this one is FeCN2। इन दोनों को मिलाया, दोनों को मिला के क्रिस्टलाइजेशन किया, इस तरह से कंपाउंड बना। और अगर इन दोनों को कंबाइन करके कॉम्प्लेक्स बना तो कॉम्प्लेक्स बनकर आया, जिसको ये फॉर्मूले के अंदर मैंने लिखा है, this one is K four F E C N six. नाम है पोटेशियम फेरोसाइनाइड, पोटेशियम है, फेरो है और साइनाइड है। ध्यान रखना, जब आयरन होता है प्लस टू वाला तो उसको आप नाम देते हो फेरस, और प्लस थ्री वाला होता है तो उसको आप नाम देते हो फेरिक। एक होता है फेरस और एक होता है फेरिक। जब ये वाला चैप्टर चलेगा ना कॉम्प्लेक्स, तो आप उसके नाम इस तरह से दोगे, एफ ई प्लस टू होगा तो नाम बोलोगे फेरो, और एफ ई प्लस थ्री होगा तो नाम बोलोगे फेरी। एक होगा फेरो और एक होगा फेरी। तो यहाँ आयरन जो है वो प्लस टू वाला है, आपको दिख रहा है प्लस टू है। चेक करो कैसे निकालते हैं। अगर आपको अभी आ गया तो आप ध्यान रखना ये पूरे चैप्टर में इसी तरह से चार्ज निकालना है हमेशा। कैसे निकालना है चेक करो। एक पोटेशियम पे चार्ज था प्लस वन तो चार पर आ जाएगा प्लस फोर। अगर इधर प्लस फोर आ गया तो पूरे डिब्बे के ऊपर कितना आ गया, माइनस फोर, डिब्बा माइनस फोर हो गया। अब इस डिब्बे के ऊपर माइनस फोर आ चुका है तो देखो क्या कहें, साइनाइड लगा है। एक साइनाइड पे कितना चार्ज होता है, माइनस वन, तो छह पर कितना आएगा, माइनस सिक्स। इधर माइनस सिक्स आया तो बताओ आयरन पे क्या लगाऊँ कि इधर माइनस सिक्स करने के बावजूद भी डिब्बे के ऊपर माइनस फोर बचे। क्या कहा, आयरन पर कितना चार्ज मैं लगाऊँ कि माइनस छह करने के बावजूद भी माइनस फोर बचे। कितना चार्ज लगाऊँगा आयरन के ऊपर, प्लस टू। अब चेक करो क्या हुआ, यहाँ प्लस टू था, इधर माइनस सिक्स हुआ तो कितना बचा, माइनस फोर। डिब्बे पर माइनस फोर है क्योंकि आगे प्लस फोर से जस्टिफाई हो रहा है। ये निकल कर आ गया कि आयरन कौन से चार्ज पर प्रेजेंट है, प्लस टू पर है।
आप समझे क्या हुआ? आपने यहाँ पर जो कंपाउंड लिखा था उसका फॉर्मूला ये था, this one is K four F E C N six. आपको नहीं पता कि वो फेरो है या फेरी है तो आप तो निकाल के देख लो। कैसे निकालना है चेक करो फिर से। एक पोटेशियम पे चार्ज है प्लस वन तो चार पर आया प्लस फोर, इधर प्लस फोर तो पूरे के ऊपर आ गया माइनस फोर। एक साइनाइड पे माइनस वन है तो छह पर आएगा माइनस सिक्स। क्या लगाऊं कि माइनस फोर बने तो आयरन पे कितना चार्ज लगेगा प्लस टू। कैसे लगा प्लस टू? प्लस टू में से माइनस छह करोगे तो इधर माइनस फोर बनेगा, इधर माइनस फोर, इधर प्लस फोर बैलेंस हो जाएगा। ये जो डिब्बे वाला कंपाउंड था उसी को आप नाम देते हैं कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। डिसोसिएट करने जाओ, टूटेगा तो सही पर हंड्रेड परसेंट नहीं टूटेगा, सारे आयन फ्री नहीं होंगे, वही पार्ट आयोनाइज होगा जो डिब्बे के बाहर है। डिब्बे के बाहर वाले आयनों का टेस्ट मिलता है पर डिब्बे के अंदर वाले आयंस फ्री नहीं हो पाते। चेक करो, एक पोटेशियम पे प्लस वन था तो चार के ऊपर आया प्लस फोर और इधर प्लस फोर तो पूरे डिब्बे के ऊपर आ गया माइनस फोर। डिब्बा अलग और आयन अलग। के प्लस अलग हो गया, कितने के प्लस हो गए हैं चार, और पूरा डिब्बा अलग हो गया F E C N six और पूरे के ऊपर माइनस फोर। अब आपसे पूछे कौन से आयन का टेस्ट मिला, तो कौन से आयन का टेस्ट मिला तो कहेंगे पोटेशियम का टेस्ट तो मिलेगा क्योंकि वो तो फ्री हुआ है, बाकी डिब्बे के अंदर वाले, डिब्बे के अंदर मतलब आयरन जो था वो प्लस टू वाला था, साइनाइड जो था वो माइनस वन वाला था, पर इन आयनों का टेस्ट नहीं मिलेगा क्योंकि आयन फ्री ही नहीं हो पाए। तो हम क्या कहेंगे, वो कंपाउंड जो एक से ज्यादा के मिलने से बने होते हैं, एक से ज्यादा नॉर्मल सॉल्ट की मिक्सिंग से बने होते हैं, उसको आप नाम देते हो एडिशन सॉल्ट। एडिशन सॉल्ट की दो कैटेगरी है, एक का नाम होता है डबल सॉल्ट और एक का नाम होता है कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। एक से ज्यादा कंपाउंड को मिला के कुछ बनाया और जब तोड़ा सारे आयन फ्री हो गए, हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन हो गया, उस तरह के कंपाउंड को तो हमने क्या नाम दिया था, डबल सॉल्ट। आपने उसको बनाया, कंपाउंड स्टेबल था, तोड़ा, टूटा तो सही पर सारे आयन फ्री नहीं हो पाए, कुछ पार्ट ने अपने आइडेंटिटी को मेंटेन करके रखा, सारे आयनों का टेस्ट नहीं मिल पाया, हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन नहीं हुआ। जो कंपाउंड इस तरह की चीज को फॉलो करते हैं उसी को हम क्या नाम देते हैं, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। तो ये कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ना आयरन का टेस्ट मिलेगा ना साइनाइड का मिलेगा। तो इसीलिए कहा गया था, जो डेफिनेशन में लिखा है कि ये कंपाउंड वो होते हैं जो कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होते हैं, सारे आयनों का टेस्ट नहीं मिल पाता है, और इस तरह के कंपाउंड को हम क्या नाम देते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। कॉम्प्लेक्स के अंदर टर्म्स कैसे काम में लेनी है, उनका रिप्रेजेंटेशन कैसे करना है, उसका तरीका देखिए। रिप्रेजेंटेशन के लिए हमने क्या कहा, जैसे यहाँ पर हमने जो कंपाउंड लिखा है एम एल एक्स, इस तरह से अपन ने उसको लिख रखा है। आप वही वाला एग्जाम्पल लो जो आपने पहले लिया था। कंपाउंड का फॉर्मूला हमने लिखा था, this one is K four F E C N six. अब इसके अंदर क्या कहेंगे, एक पार्ट वो है जो डिब्बे के अंदर है, एक पार्ट वो है जो डिब्बे के बाहर है। जो डिब्बा वाला पार्ट होता है उसको हम नाम देते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर। क्या नाम दिया है डिब्बे को? Coordination sphere. जैसे इसमें चेक करोगे तो ये जो पूरा का पूरा पार्ट है जो कि डिब्बे के अंदर आया है उसको हमने क्या नाम दिया है? Coordination sphere. तो फिर वो वाला पार्ट जो डिब्बे के बाहर की तरफ रखा होता है, चाहे इधर रखा हो चाहे उधर रखा हो, डिब्बे के बाहर हो, काउंटर आयन होता है, या इसी को हम नाम देते हैं आयोनाइजेशन स्फीयर। डिब्बे का नाम कोऑर्डिनेशन स्फीयर, बाहर वाले का नाम आयोनाइजेशन स्फीयर। चेक करो, यहाँ पर अगर मैं कहूँगा तो ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर था और ये वाला जो पार्ट था उसको हम क्या नाम देंगे? This one is ionization sphere. Ionization sphere वो पार्ट होता है जो आयोनाइज होता है, उसमें जो आयंस होते हैं उनका टेस्ट हमें मिलता है। कोऑर्डिनेशन स्फीयर वो पार्ट होता है जो आयोनाइज नहीं होता, इसके अंदर आने वाले आयनों का टेस्ट हमें नहीं मिल पाता, उसका नाम है कोऑर्डिनेशन स्फीयर और इसका नाम है आयोनाइजेशन स्फीयर। अब कोऑर्डिनेशन के अंदर चलते हैं, उसके अंदर एक मेटल लगा हुआ है और वो मेटल जो है उसको हम नाम देते हैं सेंट्रल मेटल एटम या सेंट्रल मेटल आयन। कौन है वहाँ पर आयन? आयरन लिखा हुआ है। ये जो आयरन था इसी को मैं नाम दूँगा सीएमआई, फुल फॉर्म होगी सेंट्रल मेटल आयन। न्यूट्रल होगा तो सेंट्रल मेटल एटम कहलाएगा। तो ये सेंट्रल मेटल आयन या एटम है जो कि आयरन लिखा हुआ है, जिसको हमने यहाँ एम से रिप्रेजेंट किया। सीएन जो था वो साइनाइड था और उसको हमने नाम दिया है लीगेंड। एक ऐसी स्पीशीज जो अपना लोन पेयर डोनेट करते हुए मेटल के साथ जुड़ती है कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना के, उसी को हम क्या नाम देते हैं? लीगेंड। जैसे यहाँ से चेक करोगे तो साइनाइड जो है वो एक लीगेंड की तरह बिहेव कर रहा है क्योंकि ये अपना लोन पेयर डोनेट करने आया है और जो लोन पेयर डोनेट करके जुड़ते हैं वो लीगेंड कहलाते हैं। पहले आप इस टर्म को इस तरह से डिफाइन करते थे, जो लोन पेयर डोनेट कर रहा है वो यहाँ पर लीगेंड है और जो एक्सेप्ट कर रहा है वो सीएमआई है, और इन दोनों के बीच में कौन सा वाला बॉन्ड बना हुआ है? कोऑर्डिनेट। पहले हम क्या करते थे, जो देने आता था उसको आप नाम देते थे लेविस बेस और जो लेता था उसको आप नाम देते थे लेविस एसिड। यहाँ पर जो लेविस एसिड होगा वो तो होगा मेटल, जिसको आप नाम दे रहे हो सीएमआई, और यहाँ पर जो लेविस बेस होगा उसको हम नाम देंगे लीगेंड, क्योंकि लीगेंड वो है जो अपना लोन पेयर डोनेट कर रहा है। तो यहाँ लीगेंड भी है और मेटल भी है। जहाँ आयरन था वो सीएमआई बना है और जो साइनाइड था वो लीगेंड बनकर आया है। नेक्स्ट वन, यहाँ एक्स की फॉर्म में कुछ नंबर लिखा होगा और ये जो नंबर ऑफ लीगेंड होता है उसी को हम एक नाम देते हैं, this one is coordination number. Actually ये लीगेंड का नंबर नहीं है, या फिर ये जो नंबर है ये एक्चुअली ये है कि कितने लोन पेयर डोनेट किए गए। मोनोडेंटेड में ये लिगेंड का नंबर ही रहेगा, पर बाईडेंटेड, ट्राइडेंटेड, पॉलीडेंटेड में आके ये कंडीशन बदल जाएगी। इसलिए लोन पेयर का नंबर, कितने लोन पेयर इस लिगेंड ने सीएमआई को डोनेट किए, उन लोन पेयर के नंबर को ही हम क्या नाम देते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर। तो यहाँ पर ये जो छह लगा हुआ है ये कहलाएगा इसका कोऑर्डिनेशन नंबर, क्योंकि छह साइनाइड आए हैं जिन्होंने अपना लोन पेयर डोनेट करके इसके साथ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया है। तो क्या क्या देखा, जो टर्म्स आपने काम में ली एक बार फिर से समझिए उन्हें, क्या क्या कहा आपने इन टर्म्स के लिए। सबसे पहली बात तो आपने कही पोटेशियम जो डिब्बे के बाहर था ये आयोनाइज होता है, ये अपने आयनों का टेस्ट देता है और इसको हम कौन सा स्फेयर कहते हैं, आयोनाइजेशन स्फेयर कहते हैं। वो वाला पार्ट जो कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर प्रेजेंट हो, जिसके आयंस फ्री ना हो पाए, उसको हम क्या नाम देते हैं, कोऑर्डिनेशन स्फेयर। ये डिब्बा कोऑर्डिनेशन स्फेयर है। उस डिब्बे के अंदर एक मेटल होता है जो अपना लोन पेयर डोनेट करने जाता है, उसको हम सीएमआई कहते हैं। पूरा नाम सेंट्रल मेटल आयन या सेंट्रल मेटल एटम कहलाएगा। वो यहाँ पर मेटल था, ये लोन पेयर एक्सेप्ट करता है, इसीलिए किसकी तरह बिहेव करता है, लेविस एसिड। एक ऐसी स्पीशीज अपना लोन पेयर डोनेट करने आई है, उसको नाम दिया जाता है लीगेंड। ये लोन पेयर डोनर है और जो लोन पेयर डोनेट करते हैं वो लेविस बेस कहलाते हैं। यहाँ पर हमने एल से रिप्रेजेंट किया है, जिसको मैंने लीगेंड का नाम दे दिया है। और कितने लोन पेयर डोनेट किए गए हैं, उन लोन पेयर के डोनेट किए जाने का जो नंबर होता है सी एन से रिप्रेजेंट करोगे, फुल फॉर्म बोलेंगे तो कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाएगा। तो ये उसका कोऑर्डिनेशन नंबर है। मोनोडेंटेड के केस में वो नंबर ऑफ लीगेंड ही चलेगा, पॉलीडेंटेड में बदलेगा तो आप अपने आप समझ जाएँगे जब वो आगे की तरफ आएगा। तो ये कुछ नाम है जो कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के काम में आते हैं। क्या क्या कहा, डिब्बे के बाहर वाले को क्या नाम देना है, आयोनाइजेशन स्फीयर। पूरे डिब्बे का नाम है कोऑर्डिनेशन स्फीयर। उस डिब्बे के अंदर जो मेटल है उसका नाम सीएमआई, जो देने आया है उसका नाम लीगेंड, और जितने लोन पेयर दिया है उसका नाम कोऑर्डिनेशन नंबर। तो ये सारी टर्म्स हैं जो काम में ली जाती है कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए। नेक्स्ट वन, अब क्लासिफिकेशन कैसे होगा, अलग अलग टाइप कैसे बनेंगे। On the basis of type of ligand, कितने टाइप के लीगेंड लगे हैं उसके हिसाब से नाम बनाना है। क्या नाम बनाया, अगर आपको पता चला K four F E C N six कौन है लीगेंड जो लोन पेयर डोनेट करने आया, साइनाइड। कितने साइनाइड लगे हैं, छह। अच्छा, साइनाइड के अलावा और कोई है ही नहीं, मतलब सिर्फ साइनाइड ही डोनेट करने आए हैं। तो जब सिर्फ एक ही टाइप का लीगेंड होता है और दूसरी कैटेगरी नहीं होती, only one type of ligand अगर प्रेजेंट हो तो इस तरह के कॉम्प्लेक्स को क्या नाम देते हो, होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स। होमोलेप्टिक का मतलब सिर्फ एक टाइप का लीगेंड हो। दूसरा नाम देखो, यहां पर अगर आप देखोगे तो Fe के साथ साइनाइड और अमोनिया दोनों डिब्बे के अंदर है। इसकी बात करेंगे तो ये तो सीएमआई हो गया, साइनाइड भी लगे हैं और अमोनिया भी लगा है, तीन साइनाइड है, तीन अमोनिया है।
कितने टाइप के लीगेंड हो गए? दो। जब आपको पता चले कि डिफरेंट टाइप के लीगेंड प्रेजेंट है तो इस तरह के कॉम्प्लेक्स को क्या नाम दोगे? हेट्रोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स। नॉर्मल नाम है, कोई खास हमारे आगे काम में नहीं आएँगे, पर क्या क्या टर्म है इन टर्म को समझ लें। एक का नाम है होमोलेप्टिक और एक का नाम है हेट्रोलेप्टिक। सेम टाइप के लीगेंड होंगे तो नाम बनेगा होमोलेप्टिक, डिफरेंट टाइप के लीगेंड्स प्रेजेंट होंगे तो नाम बनेगा हेट्रोलेप्टिक। सारे के सारे ही अगर साइनाइड आ गए थे तो एक ही टाइप का लीगेंड था और एक ही टाइप के लीगेंड है तो क्या नाम बना? होमोलेप्टिक। एक से ज्यादा मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ लीगेंड्स आएगा तो उसको क्या नाम देंगे? हेट्रोलेप्टिक। तो ये दो नाम आए हैं, होमोलेप्टिक और हेट्रोलेप्टिक। अलग अलग टाइप के होंगे तो हेट्रोलेप्टिक है और एक ही टाइप के लीगेंड होंगे होमोलेप्टिक कहलाएगा। नेक्स्ट वन, अगला नाम जो दिया है वो बनाया है, एक को नाम दिया है परफेक्ट कॉम्प्लेक्स और एक को नाम दिया है इनपरफेक्ट कॉम्प्लेक्स। स्टेबिलिटी के हिसाब से आप क्लासिफाई कर रहे हैं। कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन ये कहती है कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड वो होते हैं जो डिब्बे के बाहर वाले पार्ट को आयोनाइज करे पर डिब्बा जो है वो अपनी आइडेंटिटी को मेंटेन रखे। जिनके अंदर डिब्बे वाला पार्ट आयोनाइज नहीं हो पाता और डिब्बे के अंदर वाले आयनों का टेस्ट नहीं मिल पाता, उसी को हम क्या नाम देते हैं? परफेक्ट कॉम्प्लेक्स। वो कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन है। जो कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को पूरी तरह से सेटिस्फाई करता है वो होता है परफेक्ट, और जो कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को पूरा सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा वो कहलाएगा इनपरफेक्ट कॉम्प्लेक्स। चेक करो, ऐसे compound which do not dissociate in its constituent ions, जो अपने सारे आयनों को फ्री नहीं करता, जैसे K four F E C N six था। अगर आप इसको ब्रेक करने जाते हैं तो आपको मिलता है एक तो के प्लस और साथ में डिब्बा, और डिब्बे में क्या मिलेगा? F E C N six, और पूरे के ऊपर चार्ज आया होगा माइनस फोर। ना आयरन फ्री हुआ ना साइनाइड फ्री हुआ। डिब्बे के अंदर वाले आयनों का अगर टेस्ट नहीं मिल पाया तो उसको हमने क्या नाम दिया? परफेक्ट। अब जो कंपाउंड ऐसा हो जो कि अपने पेरेंट आयन, मतलब जिनसे मिलकर वो बना था, अगर वो सारे ही फ्री करने लग जाए वो इनपरफेक्ट होता है। कंपाउंड लिखा है K two C D C N four. अब ये कैडमियम का जो कंपाउंड था अगर ये परफेक्ट होता तो देख के बताओ कौन सा आयन फ्री होता। आयन सिर्फ वो फ्री होता है जो डिब्बे के बाहर हो। कौन है डिब्बे के बाहर? पोटेशियम। पोटेशियम अलग होता पर कैडमियम और साइनाइड अलग नहीं होने चाहिए थे, तभी वो कॉम्प्लेक्स के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग होता। अब जैसे ही आपने इसके अंदर H two S gas pass की, एच टू एस मतलब हाइड्रोजन सल्फाइड, तो आपको सी डी एस का येलो पीपीटी मिल गया। सी डी एस का येलो पीपीटी मिलने का मतलब हुआ कि कैडमियम उस एच टू एस के साथ रिएक्शन कर गया और ये कंबाइन करके इसके साथ कंपाउंड बनाने लगा, मतलब कैडमियम ने अपना टेस्ट दे दिया। पर कैडमियम तो डिब्बे के अंदर था और डिब्बे के अंदर वाले को तो टेस्ट देना ही नहीं था। पर अगर इसने टेस्ट दे दिया तो मतलब इसने कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं किया। और ऐसे कंपाउंड जो कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं करते, कौन से कॉम्प्लेक्स कहलाते हैं? इनपरफेक्ट। तो ये इनपरफेक्ट टाइप का कॉम्प्लेक्स होगा। और अगर वो डेफिनेशन को सेटिस्फाई कर रहा था तो उसको हमने क्या नाम दिया था? परफेक्ट।
तो जो कॉम्प्लेक्स होते हैं बेसिकली वो तो परफेक्ट ही हैं, इनपरफेक्ट तो कुछ ही आएँगे जिसके अंदर इस तरह से आयन फ्री हो जाएगा। ये एक सॉल्ट एनालिसिस नाम का चैप्टर होता है जिसके अंदर आपको बताया जाता है कि कौन सा आयन कौन से कलर का पीपीटी देके उसकी पहचान की जाती है। तो ये कैडमियम का टेस्ट था, तो उसमें आप पढ़ते हो। Salt analysis basically practical chemistry है, जो आपने प्रैक्टिकल किए हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में, उनका डिटेल डिस्कशन इस चैप्टर में होता है। तो यहाँ पर जो कैडमियम सीडीएस येलो पीपीटी बना रहा है वो हमें कैडमियम के टेस्ट के बारे में बता रहा है। और अगर कैडमियम का टेस्ट मिल गया मतलब ये कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो जो कॉम्प्लेक्स की डेफिनेशन को सेटिस्फाई नहीं करते वो कहलाते हैं इनपरफेक्ट कॉम्प्लेक्स। तो ये इनपरफेक्ट था और ये बेसिकली डबल सोल्ट की तरह ट्रीट होगा, क्योंकि इसमें डबल सोल्ट तो थे ही सही, पोटेशियम साइनाइड, कैडमियम साइनाइड, उन सबको मिला के बनाया था और अंदर वाले आयनों का भी टेस्ट दे दिया, मतलब ये तो सारे आयनों का परीक्षण दे रहा होगा, और जो सारे आयनों का टेस्ट दे मतलब ये कम स्टेबल होते हैं। तो इस तरह के जो कॉम्प्लेक्स होते हैं वो कहलाते हैं इनपरफेक्ट, और जो पूरी तरह से डेफिनेशन को सेटिस्फाई करें वो क्या कहलाते हैं, परफेक्ट। तो ये परफेक्ट टाइप के कॉम्प्लेक्स थे जो हमने पहले बनाया। आगे देखो रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या, ये एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड लिखा है C O H two O whole six plus two, जरा चेक करना। कोबाल्ट था, पानी है छह और पूरे डिब्बे के ऊपर चार्ज लगा है प्लस टू, पूरे डिब्बे पे प्लस टू लगा है, पानी पे कोई चार्ज नहीं है, आ गया जीरो। तो कोबाल्ट कौन से चार्ज पर हो गया, प्लस टू, कोबाल्ट पे प्लस टू था, पानी पे जीरो, पूरे पर हो गया प्लस टू। चेक करो सी एम आई जो मेटल इसके अंदर लगा होगा वो रहा सी एम आई, कौन हो गया सी एम आई, कोबाल्ट है, और कोबाल्ट कौन से चार्ज पर है, प्लस टू। इसी को आप नाम दोगे सी एम आई और this one is central metal ion. Ligand वो होता है जो लोन पेयर डोनेट करने आए, इसके अंदर एच टू ओ है वो जो लोन पेयर डोनेट करने आए हैं, और ये जो लोन पेयर डोनेट करने वाले होते हैं उसी को आप क्या नाम देते हो, लीगेंड। ये लीजिए, मैंने इसको लीगेंड कह दिया। कितने आए हैं, छह, ये जो छह करके यहाँ नंबर लिखा हुआ उसी को आप नाम देते हो C N, this one is equal to coordination number. तो ये इसके कोऑर्डिनेशन नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब अगर आप यहाँ से नोटिस करें तो देखो आपको कुछ पैरामीटर्स इसके दिखाई देंगे। क्या कहोगे, थ्री डी में उसका शेप में बताने जा रहा हूं। इसका कोऑर्डिनेशन नंबर छः है और छः के लिए आप कहते हैं, आपने पहले भी इसकी ज्योमेट्री वगैरह पढ़ी है, आप नॉर्मल कहते थे कि छः का मतलब हाइब्रिडाइजेशन होता है S P three D two, और S P three D two जब बन के आता है तो ज्योमेट्री का नाम होता है ऑक्टाहेड्रल। कुछ हाइब्रिडाइजेशन वैसे ही होंगे जैसे पहले थे, कुछ नए भी आएँगे। शेप कुछ पहले वाले ही रहेंगे, कुछ नए भी आएँगे। तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं वो S P three D two है। कुछ केसेस में D two S P three भी बनेगा जब आगे वाला डी काम में आएगा। और उसके अकॉर्डिंग देखोगे तो छह के लिए ज्योमेट्री बनकर आती है ऑक्टाहेड्रल, जिसका दूसरा नाम होता है स्क्वायर बाई पिरामिडल। आगे वीबीटी में आप समझ भी जाओगे, अभी आप जनरल देखो, मैं ऑक्टाहेड्रल बना रहा हूं। अब यहां पर मैं क्या कहूंगा, कोबाल्ट जो था वो कौन से चार्ज पर था, प्लस टू। कितने पानी आए, छह। पानी जो थे वो अपना लोन पेयर डोनेट कर रहे थे, तो इसके अंदर अगर हम नोटिस करें तो हमें पता चलेगा कि पानी ने आकर अपना लोन पेयर डोनेट किया है और लोन पेयर को डोनेट करके इसके साथ कौन सा वाला बॉन्ड बनाया है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ये रहे पानी, छह पानी है जो यहाँ पर आए हैं और छह पानी ने अपना लोन पेयर डोनेट किया है कोबाल्ट को, और कोबाल्ट को डोनेट करके कौन से बॉन्ड से जुड़े हुए हैं? कोऑर्डिनेट से। तो ये कोऑर्डिनेट से कंबाइन किया है। चार ने मिलकर तो स्क्वायर बना रखा है, एक पिरामिड ऊपर और एक पिरामिड नीचे, ज्योमेट्री का नाम square bipyramidal. Cobalt plus two पे था, पानी पे कोई चार्ज नहीं था, पूरे डिब्बे के ऊपर कौन सा चार्ज लगा दिया? प्लस टू, ये हो गया। थ्री डी स्ट्रक्चर देखो, यहाँ पर ये कोबाल्ट लगा हुआ है सीएमआई की तरह, ये पानी जुड़े हुए हैं यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, और ये ऑक्टाहेड्रल स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन कर रहे हैं, ये स्क्वायर हो गया और ये दो पिरामिड हो गए, देख सकते हो। ऑक्टा का मतलब होता है आठ और हेड्रल का मतलब होता है फेस। कितने फेस बनकर आएँगे? आठ। चेक करना, ये थ्री डी स्ट्रक्चर में बीच में सीएमआई कोबाल्ट है जो कि प्लस टू के साथ है। अब अमोनिया के जब कॉम्बिनेशन होगा तो यानी यहाँ पर पानी है, पानी के साथ कॉम्बिनेशन कैसे? यहाँ पर एक पानी, दो पानी, तीन, यहाँ चार, यहाँ पांच और यहाँ पर छह। अब इस कोबाल्ट जो बीच में लगा हुआ है उसके साथ चार पानी, एक, दो, तीन, चार, एक पांच और एक छह। ये वाला जो कोबाल्ट था, अब यहाँ पर एक पानी है, दो है, तीन है, चार है, पांच है और छह है। इन तीनों ने मिलकर एक फेस बनाया, एक, दो, तीन, चार। चार फेस ऊपर बनेंगे और चार ही फेस नीचे बनेंगे। कितने फेस बनकर आए होंगे? आठ। और आठ फेस से बनी हुई ज्योमेट्री है, इसीलिए क्या नाम दिया है? ऑक्टाहेड्रल। चेक करो, वही बना के दिखाया, एक, दो, तीन और एक फेस पीछे चार, पांच, छह, सात और एक पीछे आठ, ये बनकर आया है उसका थ्री डी डायग्राम। आपको थ्री डी नहीं बनाना पड़ेगा, आप तो इसी तरह से बना के दिखा दोगे। जहां पर पानी जो है वो अपना लोन पेयर डोनेट करेगा और लोन पेयर डोनेट करके इसके साथ कौन से बॉन्ड का फॉर्मेशन कर रहा होगा? कोऑर्डिनेट। और इस तरह से जब कोऑर्डिनेट से कंबाइन करोगे तो उसका स्ट्रक्चर बना दोगे। क्या कहोगे? शेप कैसा बनकर आया? ऑक्टाहेड्रल। छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड बने हैं और सारे के सारे 90 डिग्री के एंगल हैं। कितने 90? एक, दो, तीन, चार, उसके बाद ये वाला इसके साथ भी पांच, छह, सात, आठ, ये वाला नौ, दस, ग्यारह, बारह। कैसे कह पा रहा हूं? चार तो प्लेन में बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, सबके सब कितने एंगल पर हो गए? 90। ऊपर जो जा रहा है वो चारों के साथ कितने एंगल पर जुड़ा होगा? 90। चार वो हो गए। नीचे जो आ रहा है वो भी चारों के साथ कितने एंगल पर हो गया? 90। चार प्लेन में है, चार ऊपर है, चार नीचे है, कितने 90 बनेंगे? 12। तो ये 12 होंगे और बाकी का एंगल 180 के करस्पॉन्डिंग, यहाँ पर एक, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, ये स्ट्रक्चर बनकर आया ऑक्टाहेड्रल वाला। तो जो कॉम्प्लेक्स होते हैं उनके स्ट्रक्चर भी बनते हैं जिसको आप इस तरह से रिप्रेजेंट कर देंगे, और ये उनका थ्री डी शेप, उनका रिप्रेजेंटेशन का तरीका था जिसको हमने कॉम्प्लेक्स में डिफाइन किया। चेक कर लो एक बार क्या क्या टर्म्स आपने काम में ली है, शुरुआत से देख लें।
सबसे पहले आपने सॉल्ट को क्लासीफाई किया था और सॉल्ट के क्लासिफिकेशन में जो सबसे पहला नाम आया था उसको मैंने नाम दिया था सिंपल सॉल्ट। सिंपल सॉल्ट मतलब एक केटायन बनेगा और एक एनायन बनेगा, जितने भी आयन होंगे सबका परीक्षण देगा और इस तरह के कंपाउंड को नाम नॉर्मल सॉल्ट। नेक्स्ट वन, अगला नाम आया डबल सॉल्ट। एक से ज्यादा सॉल्ट को मिलाओगे और उनको मिलाने के बाद जो कंपाउंड बनेगा वो डबल सॉल्ट होगा। एक से ज्यादा या तो केटायन बनकर आएँगे या एनायन बनकर आएँगे, जैसे कार्नेलाइट इसका एग्जाम्पल हो गया, मोहर सॉल्ट इसका एग्जाम्पल हो गया, पोटाश एलम इसके एग्जाम्पल हो गए। टूटेंगे तो पूरा, बस एक से ज्यादा या तो केटायन या एनायन मिल जाएँगे। एलम्स के लिए पहले वाले के लिए आपको ऐसा आयन रखना होता है जिसपे प्लस वन चार्ज हो, दूसरे की जगह आपको ऐसा आयन रखना होता है जिसपे प्लस थ्री हो। यहाँ लिथियम नहीं आ सकता और यहाँ पे बोरोन नहीं आ सकता क्योंकि उनका साइज छोटा है, वैकेंट डी अवेलेबल नहीं है। इसके अलावा एसिडिक टाइप के होते हैं क्योंकि दोनों ही जगह पाया जाने वाला जो एसिड होता है वो कैसा रहता है, स्ट्रॉन्ग टाइप का होता है। ये रहा स्ट्रॉन्ग एसिड था, लिथियम नहीं बनाता, साइज छोटा था। एक से ज्यादा कब मिलाया आपने, एडिशन किया, पर एडिशन के बाद डिब्बे वाला कंपाउंड बन गया और एक ऐसा डिब्बा जिसके अंदर वाले आयनों को आप फ्री नहीं कर पाओ, अंदर वाले आयनों का टेस्ट नहीं मिल पाया, तो इस तरह के कंपाउंड को हम क्या नाम देते हैं, कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। सारे आयनों का टेस्ट नहीं मिलेगा, सिर्फ उन्हीं का मिलेगा जो डिब्बे के बाहर है। क्या नाम दिया था, डिब्बे के बाहर वाले को नाम देते हैं आयोनाइजेशन स्फीयर। डिब्बे का नाम होता है कोऑर्डिनेशन स्फीयर। जो ले रहा होता है मेटल उसका नाम है सीएमआई, जो देने आता है उसका नाम होता है लीगेंड, और जितने देता है वो नंबर कहलाता है कोऑर्डिनेशन नंबर। ये रिप्रेजेंटेशन का तरीका हो गया। क्या कहा, लीगेंड के टाइप पर अगर सारे ही लीगेंड एक जैसे हो जाएँ तो कॉम्प्लेक्स का नाम होमोलेप्टिक होता है, और अगर अलग-अलग टाइप के लीगेंड आ जाएँ तो उसका नाम होता है heteroleptic complex. Next one, stability. Complex की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हो, अंदर वाले आयनों का टेस्ट ना मिले तो नाम होता है परफेक्ट कॉम्प्लेक्स। और अगर अंदर वाले आयन भी बाहर आने लग जाए, जैसे इसमें से कैडमियम को बाहर निकालकर सीडीएस बना दिया, तो उसका नाम इनपरफेक्ट कॉम्प्लेक्स होता है। और ये कॉम्प्लेक्स का थ्री डी व्यू और उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका था। तो ये बेसिक थी जो कि हमने कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के बारे में पढ़ी, उनको रिप्रेजेंटेशन का तरीका और किस तरह से उनको बाकियों से अलग किया जा सकता है।